हमारे धर्म शास्त्रों के अनुसार हनुमान जी को भगवान शिव का ग्यारहवां रुद्र अवतार माना जाता है। जिस व्यक्ति पर हनुमान जी की कृपा की प्राप्ति होती है, उस व्यक्ति के भाग्य संवरने लगते हैं। ऐसे में यदि आपको सपने में हनुमान जी दिखाई दे जाएँ, तब इनका क्या मतलब हो सकता है, शुभ या फिर अशुभ। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सपने और सपने में हनुमान जी को यदि आप देखते हैं अलग-अलग अवस्था में तो उसका जीवन में क्या मतलब होता है। वैसे तो हर सपने का कोई ना कोई मतलब होता है। भगवान सपने के द्वारा कोई ना कोई आपको संकेत देते हैं, जीवन में ही आ रही शुभता और अशुभता के बारे में आपको बताते हैं। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे यदि आप सपने में हनुमान जी को देखते हैं अलग-अलग अवस्थाओं में, तब उसका आपके जीवन पर कैसा प्रभाव पड़ने वाला है। आइए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और आप सभी को उत्तम भविष्य की कामना करते हुए आज का ये वीडियो स्टार्ट करती हूँ। आम तौर पे हम यदि सपने में हनुमान जी को यानी कि बजरंग बली को देखते हैं तो यह सपना बहुत ही शुभ माना जाता है। इस सपने का मतलब होता है कि बजरंग बली की कृपा आपके ऊपर सदैव है। यह सपना यह भी बताता है कि आपके पराक्रम में वृद्धि होगी और आपके शत्रुओं का नाश होगा। सपने में हनुमान जी को देखने का मतलब यह भी है कि हनुमान जी की आपके ऊपर कृपा होनी शुरू हो गई है। यदि आप हनुमान जी की मंदिर देखते हैं या मूर्ति देखते हैं तो इसका मतलब यह है कि आप जिस भी कार्य को करने जा रहे हैं उसमें आपको सफलता प्राप्त होने वाली है। यदि अदालत या कानूनी मामले में आप कोई कार्य कर रहे हों या फिर उसमें किसी भी प्रकार का आपका कोई केस चल रहा हो तो उसमें जीत की संभावना कई गुना ज़्यादा हो जाती है। यह आपके अच्छे भाग्य का प्रतीक माना जाता है। यदि सपने में आप हनुमान जी को गुस्से में देखते हैं यानी कि उनका रौद्र रूप आपको दिखलाई देता है तो इसका अर्थ है कि आपसे कोई ना कोई ऐसी गलती हुई है जिससे बजरंगबली अत्यधिक दुखी हैं और ऐसा होने से वह आपको पहले से ही आगाह कर रहे हैं। सपने में यदि आपको बंदर बार-बार दिखाई दे जाए तो भी इसका मतलब होता है कि हनुमान जी की बजरंगबली की विशेष कृपा पर प्राप्त है। सपने में पंचमुखी हनुमान जी को देखने का मतलब होता है कि आपकी जो भी अधूरी इच्छाएँ हैं वह सभी पूर्ण होंगी तथा शत्रुओं पर आप विजय को प्राप्त करने वाले हैं। सपने में यदि आप बजरंगबली की पूजा करते हुए देख रहे हैं या उनका भजन कीर्तन करते हुए देख रहे हैं तो इसका मतलब भी होता है कि आप जिस भी कार्य में हाथ डालने वाले हैं या जिस कार्य को करने के बारे में सोच रहे हैं उसमें सफलता प्राप्त होगी, मान सम्मान की आपकी वृद्धि होने वाली है।
सपने में हनुमान जी को चढ़ाया हुआ प्रसाद खाते हुए देख रहे हैं तो यह भी शुभता बताता है। इस सपने का मतलब यह भी होता है कि बहुत जल्द बजरंग बली आपसे किसी न किसी प्रकार से कोई ना कोई शुभ संकेत देंगे और ऐसा सपना आने पर आपको ज़रूर बजरंग बली के मंदिर जाकर के प्रसाद चढ़ाना भी चाहिए। सपने में हनुमान जी को उड़ते हुए देखने का मतलब होता है कि आपको अपने कार्य क्षेत्र में तरक्की मिलने वाली है। यदि आप किसी पोजीशन को प्राप्त करना चाहते हैं तो आपकी पोजीशन को प्राप्त करने के चांसेस कई गुना ज़्यादा बढ़ जाते हैं। आपके कार्य क्षेत्र में मान सम्मान आपका बढ़ेगा और इसके साथ ही अनगिनत फायदे भी प्राप्त होंगे। सपने में यदि आप हनुमान जी को चोला चढ़ाते हुए देखते हैं तो इसका सीधा सा मतलब है आपकी जो भी इच्छाएँ हैं वह तो पूर्ण होंगी ही। साथ ही यदि कोई बहुत दिनों से ऐसी इच्छा है जो अधूरी रह गई थी और अब आप उसे भूल भी गए हैं तो वह भी इच्छा आपकी पूर्ण होगी। यदि आप सपने में हनुमान जी के नाम का जाप करते हुए देखते हैं तो इसका मतलब है कि हनुमान जी आप पर अपनी कृपा दृष्टि रखते हैं और ऐसा सपना आने पर आपको बजरंग बली के नाम का जाप करना अत्यधिक फल को देने वाला होता है। यदि आप सपने में हनुमान जी का गदा देखते हैं तो यह भी शुभ संकेत होता है। इसका मतलब होता है कि आपके साथ हनुमान जी सदैव हैं। आप पूरे आत्मविश्वास के साथ कार्य को कीजिए, वह कार्य आपका अवश्य ही पूरा होगा। सपने में यदि हनुमान जी आपको लेटी हुई अवस्था में दिखाई देते हैं तो इसका मतलब है आपके या आपके परिवार में लंबी बीमारी से कोई पीड़ित है, वह जल्द ही ठीक हो सकता है। यदि आपने सपने में हनुमान जी को मुस्कुराते हुए देखा है तो यह सपना भी आपकी अधूरी इच्छा को पूर्ण करने का संकेत है। सपने में यदि आपने हनुमान जी की खंडित मूर्ति या तस्वीर देखी है तो यह सपना शुभ नहीं माना जाता है। यह सपना बताता है कि आपसे ज़रूर कोई ना कोई भूल हो रही है, कोई गलती हो रही है। ऐसा सपना आने पर हनुमान जी के मंदिर में जाकर के आपको नारियल और लड्डू का प्रसाद चढ़ाना चाहिए तथा अपनी भूल चूक के लिए क्षमा मांगना चाहिए।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है आज की ये जानकारी आप सभी को बहुत अधिक पसंद आई होंगी। जानकारी पसंद आई हो तो फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। अगले वीडियो में हम फिर से मिलेंगे। तब तक आप सभी स्वस्थ रहिए, हँसते रहिए और मुस्कुराते रहिए।